जब स्वेरा शायецा नोट काने आएगा जैस नायन सफी रहती माहीत अपह भीयर कामड आया थे ये ट्राइम के अल्ला के शेयुना आने, ये हिक्वा आने, जेकी जो बंगाल जे अठामाइन जे इनन जे जन्ग में अड़ाई लखक बत्खा मते और तुन साम ज्याती करें, इनन बंगाल देश में कॉल्ड वार के खतम करें ला, तरकी पसंद स्यासत ये उनने, उनने के खत असां जी अधो मिप खतीजन करया थे म bitterness, आफ एक राणके नगल करें शेयुना मिद्शारभूर, इननने, जेकी खत्तिशन करthem जे सिरिया में करें थे, आफ के खन्यर वार पृत्रवर्भ्ये कर्झाएंचा ये जेकी पान के कौम्टोस्त समझा ओं ता, जेकी én बंगाल जो संजहों का वासा सबने जी गड़िक जदो जया जो मामल वा तब मनसिती इनने रियासा दी निजा में अख़गों अपर ये की अपाने जस्टिफाय करें जी पहें जी आई नी का लुए असां किखों से तर्यासा तक कियां बंग्ला देशी खुद्मक्तिया राजा देजी जंग के उने शक्रदी एर्ट पास देप्यों यहाई असां सबही तंजीमों कॉंपर्स तंजीमों तरगी बसंद तंजीमों अलो, अलो, अलो अलो जो कोसां एक उन्हें ढbbंः वचल सां हो इसता इसां मेर्न कांशा भाए तिक उससे क्लीन ऊसरा ओर एक देप्स़न कोड्र पाला देप्स बीविक्त अलोगरों बाद मैजर सब हो चला रहे और लिग अए प्रोग्राम हो नहीं के सब कर्चिनल देसे हो तासा में तो आब पीगुल्स पार्टी से भुटों जी केर परसंट होता है माँदमा भुटों सावा करते ही जाओन वफागे ती कौमों ते पंच सुभाई गॉवर्में न थिये तो जरे भी अधू तो शागेट तहरी के साथ नगेज़े वड़ा हो औरतों तो औरतों जी तहरी को इसाथ नगेज़े आजाद फ्रंट हो जन्वर्चर जेके पैजे सवाल का जागी तरही रांदी मापाने के कॉंसलर जी सिकत अभी विड़ी तैसी ताइं निजाम एके लोटो नहीं को चहरावत बाप असांके निजाम मताने जो सवागरादा जो सवाल आयँ वह मटाय केरथो सगे वह अवान मटाय सगे थी वह कटेले कटेले जड़ो जड़ नफी मटाय सगे वह सेफी इससाले जी लड़ाय संभी आधी वह कौनी खुदमक्ति आ रही जड़ संभी आधी पहले और जो मैंने दिखाएगा यह पार्टी एक फैक्ट्री है असली सियासी कार कुनोंगा यानि इस पार्टी में सियासी कार कुनों उनको तर्वियत मिलते हैं और वो सही तरीके से और सियासी तरीके से एचलोन अफ ले पार्टी पे चलते हैं मैं क्यूँ इस प्रोग्राम में शिर्कत अख्चियार किया क्यूंके मैं समझती हूँ के हमारे सामने पीपिल्स पार्टी के सामने अभी दो रास्ते हैं हम कब से एक रास्ते पे चल रहे हैं जब से मतलब जिया अलहक के मौट के बाद एक रास्ते पे सब चल रहे थे क्यूंके उसके अलावा और कोई दूसरे रास्ता नहीं थी लेफ्टिस्ट पार्टीज जिया अलहक के जलुम के बाद और इंटरनेशनल सिटियेशन के बदल होने के बाद तोरह सा लेफ्टिस्ट तोरह सा कमजोर हो गया क्यूंके समराजी उवते हमारे उपर ये एक नारेटिव इंपोज किया फर्स किया और ये नारेटिव रिलिजिस नारेटिव था और एथनिक नारेटिव था तो जहाँ आप जाते हैं मैंने भी देखा लिबनान में लिबनान में जब खाना जंगी शुरू हुई इसमें बहुत बड़ा बरी कुवत लेफ्टिस्ट के कुवत थी लेकिन आइस्टा आइस्टा फिर लेफ्टिस्ट के कुवत के जगा में मजहभी कुवत आए आए आज हिजब ल्ला है जो सबसे ज्यादा बरा कुवत है हम उनको पसंद करते हैं हम उनका उनकी लीडर्शिप इहतिराम करते हैं लेकिन मुझे यकीन है कि एक दिन आएगा ज आज हम सब जो सियासी कारकुन हैं हमारे सामने दो रास्ते हैं एक राइप पे जाएगा और एक लेफ्ट पे जाएगा अब ये रास्ता जो राइप की तरफ से जा रहे है मैंने जाजागीर दारी पसंद, सरमाया दारी पसंद, गुंदगीरी पसंद, आयस आई पसंद ये राइट विंग रास्ता और दूसरारा रास्ता लेफ्ट विंग है मैंने लेफ्ट विंग का रास्ता अफ्टियार किया और मैं और देखें जब आप लेफ्ट केम्प में हैं आपके नारे को तोरा सा बदर करना से लिए नारा अवाम के लिए होना चाहिए एक शफ्ट के लिए नहीं होना चाहिए हमारे शहीद तो है हमारे पार्टी में बहुत शहीद है लेकिन वर्कर्स पार्टी में भी शहीद है और काफी मज़़ुर किसान पार्टी में भी शहीदें हैं तो हम जब नारा लगाते हैं शहीदों के लिए, सारी शहीदों के लिए नारा लगाना, ना सिर्फ गुटो के लिए क्योंके सबका, सबका खून की कीमत एक है और ये खून सब अज़ादी के लिए, और ये खून इनसाफ के लिए, तो हमें जमीनदारों और जगिबदारों की तरह बिहेव नहीं करना, ये वक्त आया के हम असली लेफ्टिस्ट सियासी कार्पुन की तरह करदार अदा करना, और मैंने मेरी पार्टि को वादा किया, कि मैं लेफ्ट जारी हूँ, देखो फैंस, जो वा सीधा जाता है, मैं भी उसी फैंस की तरह हूँ, मैं लेफ्ट से जारी हूँ, बहुत कॉन्विक्शन से और इमान से, और जो मेरे साथ आना चाहता है, यो आर विलकम, आज का ताइम, आप समझें, तकरीबन नाइटीन सिक्स्टीज का ताइम की तरह है, जब आवाम, तोरसा आवाम की जहन में की दिल में तोरसा होश आ रहा है, ज्यादा होश आ रहा है, स्टूडन्स यूनियन्स बेहाल होंगे, और स्टूडन्स यूनियन्स की स्ट्रगल अभी शुरू होगा, और आज हम ऐसे लोग देखते हैं, जुनके अर्रेस्ट हो रहे हैं, ऐसे लोग जो, ये मैं समझती हूँ, मुस्तकबर की लीडर्शिप है, जैसे आमर रशीद है, जैसे मन्जूर पश्टीन है, जैसे आमर अलीजान है, ये मुस्तकबर की लीडर्शिप है, ये लीडर्शि और जेल से नहीं दरना जेल से लीडर्स निकलते हैं और ये मुस्तक्बिर की लीडर्स है आज हुकुमरान परिशान हैं कि अब अभी हुकुमरान परिशान हो गए जब 30 सालों से जिया अलहक के बाद हुकुमरानी तब का आज परिशान हैं कि उनके गोरे खत्म हो गए उनके गोरे कौन हैं सरमायादार है और जागीरदार है वो खत्म हो रहे हैं उनकी जगा में और उनको और कुछ चोईस चाहिए लेकिन वो इन सरमायादार और जागीरदार का तबका से बाहर कुछ नहीं देख सकते हैं नहीं देखना चाहते हैं क्योंकि जो होकुमरान जाते हैं इस मुल्क के लिए सिर्फ सरमायादार और जागीरदार लोग उनके लिए कर सकते हैं लेकिन आज जो नया लीदर्शिप निकल रहा है ये होकुमरानों होकुमरान तबका के लिए अच्छा नहीं है तो आज मैं आइम सॉरी के मैं लेट से पहुंची मेरे कारपूर बहुत मुझे दिले किया शेमन्यों लेकिन इंशाला मैं देर नहीं हूं इंखिलाप के लिए मुझे फखर है कि एक रिपोर्ट आया आगाज पेपर्स में के रूलर्स का नजार मेरे उपर है किनके मैं पीटी एम के पास गई और मैं ये एहसास जो मुझे हुआ पीटी एम के जलसे में मैंने कभी नहीं एक्सपिरियंस की थी ऐसे लोग जो तैयार है तैयार है इनकिलाप करने के लिए तैयार है और मैं माज़रत करना चाहती हूँ मेरे गेरतमंद सिंदी भाईयों से कि मैंने मनजूर पश्टीन निशानी तोर पर उसको कहा था अगर आप सादी रफचुदा नहीं हैं मैं आपको मेरे बेटी को आफर करती हूँ मैंने ये निशानी तोर पर और देखे अभी तक ये गेरतमंद सिंदी नाराज है मैं बिलकुल मैं मेरी बेटी तो माशाला आजाद लरकी है आजाद विमन है लेकिन निशानी तोर पर हमने उनको कहा था कि आप हमारी इज़त है और हम हम प्रेंसेंट करते है जो अखचिलाफात है तबका में और हमियत में हम उसके उपर है हम उनको नजर अंदास करते है ताके हम सब एकते पतान, बलोच, सिंडी, पंजाबी, वजीरस्तानी, बश्टून हम सब एक कौम हैं जब अगर हम इनकिलाब की बात कर रहे हैं हम सब एक कौम हैं, एक कौम होना चाहिए जालमों के खिलाफ आज आगाज है और बहुत तारीखी आगाज है और मैं आपके साथ हूँ